प्रणाइब देना चाहूंगा कि न तो कोई नेता है न कोई पार्टी है न कोई नेत्रत्तो है उसके बाव्यूद भी इतनी भारी संक्या में पूरे देश में लोगों ने जो दो तारीका भारतवन्द का हावान था उसको फूर्ण रूप से सपल किया है उसी कड़ी में All India SCST Railway Association जिसकी साड़े तीन लाग की मेंबर से पहे उसमें से तेड़ लाग लोगों ने करमचारियों ने लगवाग चुट्टी लिये आज और उस चुट्टी को लेकर के भारतवन्द में सयोग किया है और उसी भारतवन सयोग में हमने ये आवान किया है आपको यह कहना चाहूंगा कि अभीगत 20 महर्च को एक सर्वोच नियाले के दो जजों की बेंच है उसने नेड़े दिया है अनसुचित जाती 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 अत्याचार निवारल कानूं 1989 जिसमें उन्होंने बदलाब करने का प्रयास किया है जिबकि सर्वोच नियाले को ऐस आपि कि समाच की बेंटियों का बलादकार होता रहेगा ठीपोर्ट दर्द नहीं होगी हमारी बेंटियों के साब चेरचार होती रहेगी हमको जाति सुर्व नियुक्त करेंगा लेकिन उसमें कोई रूपोर्ट तब तक नहीं होगी जब तक उसकी कोई इनक्वारी नहीं हो जाए जब कि यह जो अत्याचान निवारण कानून सब्सक्राइब करने के लिए उनको सम्मान दिलाने के लिए और उसी करम में आपने देखा होगा कि वो कहते हैं कि मिसीव हुआ है तो मैं यह जानना चाहता हूं इसका अभी तो यूजी नहीं हुआ मिसीव कहां से हो गया मिसीज होने का सवाल ही नहीं उड़ता और जहां तक सोचल स्टेटर्स को बढ़ाने वाली बात है तो मैं आपको यह कहुँआ कि जो हमारे डिप्टी प्राइम मिनिस्टर जजीयों तो मैं संपूरानन्द की मुर्ति को उन्होंने अनावरन किया था जब वह दृट्टी प्राइम लिश्टर थे तो उस मूर्ति को संपूरानन्द की मूरती को गाय के दूस्से गाय के यानि कि एक जानवर का गोवर पवित्र हो सकता है और एक एक चूत के हाथ जो है अपस्थू करों कि यह दीरे धीरे सम्मिदान में छेड़चार करने वाली बात है यह संविदान को बदलने की प्रिक्रिया में एक क्रम है, कि कोड के द्वारा इस तरीके की निढ़ए कराए जाए, जिससे की जो समाध है, वो पोजन में दीरे दीरे उसको इसे अप करना सुरू कर दे। और पिर हम उसको संविधान को दीरे से बदल करके समीच्छा करके हम दूसा संविधान ले आएं मैं यह कहना चाहूंगा यह बाबा साफ डॉक्टर भीवराव अंबिरकर का दिया हुआ संविधान है उन्होंने बड़ी मेनस से बड़ी मेलब लगन से इस संविधान को तयार किया है और एक ऐसा संविधान बाबा साफ डॉक्टर भीवराव अंबिरकर ने दिया है कि जो अनुसुटी जाती जन जाती की फेवर में हैं उनको संविधान दिलाने के लिए हैं और आज उनको प्रहर हो रहा है आज लगा सरकार को कि जो आज बहुदर समाज के लोग सोए हुए थे आज तून उससे हो चुके और आगे समिधान पर छेट शाट नहीं करेंगे लगता है आप देखिए मैं जो केंद्र सरकार ने पुर्णर विचारी आज का दायर करने का प्रयास किया है दायर याज का द याज का उनी जज़ों के पाद जाएगी जिदि ज़ों ने यह ने दिया तो उसमें क्या ने लेंगे मैं तो यह अन्रोद करता हूं अब आप ने बताया कि पुर्णर के लिए जब सुप्रीम कोड इस तरीके के पैसले सुनाटा है तो सरकार उसमें इन्वाल होती है सरकार आड़ोकेट जनल को बेशती है अटोणी जनल को बेशती है लेकिं सरकार की इसमें क्या वंसा रही उन्होंने किसी को नहीं पीजा यह बड़े दुरभाकी की बात है कि सरकार के खिलाप खासकर के कोई एक जो एक बहुत संभेदन सी समाज के लिए एक्ट बनाया गया हो उस में कोई ऐसा एड़ोकेट खड़ा नहीं हुआ कि जो उस एक्ट के बारें बता पाए कि यह एक्ट क्यों मनाया गया था और इसको 26 जनरली 2016 में जो प्रणम मुखरजी जो रास्पती थे उन्होंने मजबूत करने का काम किया लेकिन एड़ोकेट जनल ने न जा करके किसी छो करने का प्रयास किया है कि समाज के साथ जो हो रहा है दुर्विवार उसको प्रॉपर रूप से उनको बताया है लेकिन यह नहीं बताते हुए उन्होंने इस एक्ट के खिलाप अपना अपना आप से चार सो पैंतालिस विदायक है और 134 मेंबर और पार्लिमेंट जिने सांस तो हम लोग कर देखिए मैं इस पर कोई टिपड़ी नहीं करना चाहूंगा वो हमारे देश के राश्पती है लेकिन यह प्रेंगे बावा सापने अंगरा के अंदर यह कहा था मैं कर रहे हूँ करना चाहूंगा हमारे देश के राश्पति है उनकी जुम्मेदारी बनती है कि क्वहीं क् decir का जो कानून बनाए गये और खास करके उंस समाज में कानून कर दोनों जजों के खिलाब इंपीजमेंट मुसल लाना चाहिए पाली अवेंट में महावयोग लाना चाहिए और उन कर दोनों जजों को हटाना चाहिए जिससे की आगे आने वाला कोई भी जज़ अनुसी जाती जन जाती के किसी भी मुकत्व में इस तरीके का निर्णा नहीं दे पाएंगे अगर हमारे सांसर राश्पती अगर उन पर रोक लगाएंगे हैं इस इकरम में हमने चार अप्रेल को डॉक्टर इंटरणीस इंटरनेशनल सेंटर में तीन बजे और सारे असवी ऑनिकी सांसद है अनों को पूर्प के सांसद इंसे को हमन्तिया है सांसतों को कि ज़ीखमेंट हुआ है अनच्टिटीटूजनल यह गलत आप इस पर बहास कीजिए गास को लगता है सांसतों आपको मन्च पर आहेंगे ये सांसत साथ बहुत सारी करने का नहीं कर रहा है बात करें तो उनों को मन्च पे लोगोंrese ने दिया उनों को सत्ता तायो और जो क्वेटन में इस पैस को नहीं उठा सकता वहां मैं को तो में उन्होंने जो भी बात उठाई है अभी कल लखनव के अंदर एक बहुत बड़ा रैली हुई जो सांसद है मानेनिया सावितरी वाई फूले लगवाई एक लाख लोग महां एकत्रित हुए थे और उन्होंने खुले मंद से भारती जंता पालिटी को लरकारते हुए कहा कि म मेरी जवाब देए पहले संसंद में पर मेरी जवाब देए पहले जंता मंती है और मेरी जंता के खिलाब कोई आधेस इस तरीके का होता है या मेरे समाज के खिलाब को इस तरीके का विवार या अत्याचार होता है संविदान से कर छेड़ चार की जाएगी तो मैं पहली सां करें नाम लिये हुए मैं सांसितों से आवान करूँगा कि यह मुद्दा ऐसा है अगर बाबा साब डॉक्टर भीवराम मेट कर को सम्मान दिलाना चाहते हो और आप खुछ सम्मान लेना चाहते हो तो हमारे साथ आपको अंदोलन में उतरना पड़ेगा नहीं तो आने वाले सम झाल